नमस्कार दोस्तों, ये जो फोटोज आपको नजर आ रहा है ये ऑलरेडी काफी वायरल हो चुका है, काफी इंस्पायरिंग फोटोज है, काफी थैंकफुल फोटोज है। और ये फोटोज है Operation Dost से। Operation Dost क्या है आप सबको मालूम है। तीन दिन पहले टर्की एंड सीरिया में जो मासिव अर्थक्वेक हुआ था जिसमें डेथ टोल ऑलरेडी 15,000 क्रॉस हो चुका है दोस्तों। तो उधर ह्यूमैनिटेरियन रिलीफ प्रोवाइड करने के लिए Indian Army, Indian Air Force and National Disaster Response Force के स्टाफ टर्की एंड सीरिया में पहुंचे हैं। तो कहां कहां पे अब रिलीफ एक्टिविटीज चल रहा है दोस्तों? टर्की में Gaziantep, Iskenderun, Adana, Nurdagi, Urfa and Syria का कैपिटल डमास्कस में। वैसे देखा जाएगा तो जैसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया टर्की के लिए aid and humanitarian assistance announce किया था, तब टर्की के एम्बेसडर ने एक ट्वीट किया था that dost is a common word in Turkish and Hindi. We have a Turkish proverb, dost kara gunde belli olur, that is a friend in need is a friend in deed. Thank you very much. उन्होंने प्राइम मिनिस्टर को, एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर को टैग भी किए थे। तो उन्होंने इंडिया को दोस्त कहा था। अब दोस्त जो शब्द है दोस्तों, उसका मतलब टर्किश और हिंदी में एक ही है। वैसे आपको पता होगा टर्की और इंडिया के बीच पे जो बाईलैटरल रिलेशंस है वो इतना ठीक नहीं है because of Pakistan. अब आपको पता ही होगा कि टर्की जो है एक मुस्लिम मेजोरिटी कंट्री है, करीब 99% ऑफ पॉपुलेशन जो है मुस्लिम्स है अकॉर्डिंग टू टर्किश गवर्नमेंट। तो टर्की थोड़ा सा बायस्ड है पाकिस्तान की तरफ। पर देखिए दोस्तों, जब एक्चुअल इमरजेंसी हुआ तब हेल्प करने के लिए सबसे पहले सामने कौन आया? इंडिया आया। हमारी हिस्ट्री अगर आप चेक करोगे, ह्यूमैनिटेरियन रिलीफ एक्टिविटीज के लिए इंडिया हमेशा आगे रहा है। तो जैसे ये फोटोज वायरल होने लगा तो इंडिया का ह्यूमैनिटेरियन कंसर्न के बारे में बातें हो रही है। पर देखिए दोस्तों, ऐसा तो नहीं है अगर ये फोटोज सामने नहीं आता इसका मतलब इंडिया कुछ कर नहीं रहा है। बट अनफॉर्चुनेटली आजकल क्या है ना, हर चीज का एविडेंस मांगता है। जब तक आप दिखाओ नहीं करेंगे तब तक कुछ नहीं होगा। अब ये भी बात है दोस्तों, अगर आप अच्छा करते रहोगे तो ऑब्वियस सी बात है आपको एक दिन रिकॉग्निशन मिल जाएगा। अब ये फोटोज के थ्रू पूरी दुनिया को पता चल रहा है इंडिया कितना कंसर्न्ड है पीड़ित लोगों के लिए, चाहे वो कोई भी हो। अब दोस्तों Operation Dost के बारे में बात करते हैं। ऑलरेडी इंडियन एयरफोर्स का सी सेवनटीन ग्लोब मास्टर एयरक्राफ्ट के थ्रू छह एयरक्राफ्ट टर्की में पहुंच चुका है दोस्तों। वो अपने ह्यूमैनिटेरियन रिलीफ एफर्ट्स में लगे भी है। तो इसका मतलब यह है more search and rescue teams, dog squad, essential search and access equipment, medicine, medical equipment सब कुछ डिप्लॉय किया गया है। तो हमारे external affairs minister S Jaishankar साहब ने ट्वीट किया है दैट हते टर्की में फील्ड हॉस्पिटल सेटअप किया है अर्थक्वेक से जो अफेक्टेड है उन्हें ट्रीट करने के लिए। वैसे ये जो फोटो आप देख रहे हैं दोस्तों, इसमें आपको एक मेजर दिख रहा है, She is a doctor, she belongs to AMC. AMC मतलब आर्मी मेडिकल कॉर्प्स। वैसे आपको पता है दोस्तों, southern part of Turkey and northern part of Syria affect हुआ है ये मासिव अर्थक्वेक। तो टर्की का जो अफेक्टेड एरिया है it is almost 1.2 lakh square kilometres. मतलब देखिए वेस्ट से ईस्ट तक अगर आप देखोगे करीब 450 किलोमीटर है, नॉर्थ से साउथ अगर आप देखोगे करीब 290 किलोमीटर है। इतना एरिया अफेक्टेड है दोस्तों, और इन एरियाज में हम अपने ह्यूमैनिटेरियन एफर्ट्स कैरी आउट करने की कोशिश कर रहा है। तो अभी के हिसाब से करीब 15,000 से ज़्यादा कैजुअलिटीज है और 50,000 से ज़्यादा इंजर्ड है, और ये नंबर इंक्रीज भी हो सकता है। तो चलिए Operation Dost के अंदर क्या-क्या एक्टिविटीज चल रहा है एक बार चेक कर लेते हैं। जैसे कि मैंने आपको पहले बोला, इंडिया Operation Dost स्टार्ट किया था disaster hit eastern Turkey and northern west Syria को एड प्रोवाइड करने के लिए। इंडिया ने अपना national disaster response force team को सबसे पहले भेजा था टर्की में, साथ-साथ में इंडियन आर्मी का मेडिकल टीम को, जिसमें 99 मेंबर्स थे from the Agra based 60 parafield hospital. तो इस मेडिकल टीम के अंदर क्रिटिकल केयर स्पेशलिस्ट टीम्स है, ऑर्थोपेडिक सर्जिकल टीम है, जनरल सर्जिकल स्पेशलिस्ट टीम है। तो बेसिकली एक अर्थक्वेक हिट एरिया में जो कुछ भी मेडिकल सर्विसेज प्रोवाइड करना है उसके लिए स्पेशलिस्ट इस टीम में अवेलेबल है दोस्तों। तो पहला Indian air force plane carrying disaster relief material and rescue team Turkey का अडाना एयरपोर्ट में पहुंचा था, जिसमें 50 पर्सनल थे and specially trained dog squad भी थे along with necessary equipment including medical supplies, drilling machines and other aid equipment. वैसे ये डॉग स्क्वाड का काम क्या है दोस्तों? देखिए dog squad national disaster response force का है और ये डॉग्स स्पेशली ट्रेंड है लोगों को ढूंढ निकालने के लिए। देखिए अब अर्थक्वेक हुआ है, बिल्डिंग्स के बीच में कई सारे लोग फंसे होंगे, अभी भी कई सारे लोग जिंदा भी हो सकता है, तो उन्हें ढूंढ निकालना, कहाँ कहाँ पे है, लोकेशन आइडेंटिफाई करना, ये डॉग्स का काम है। इसके अलावा इंडिया ने द्रोणी ड्रोन्स भेजा है दोस्तों सर्वेलेंस के लिए। द्रोणी ड्रोन रिसेंटली काफी न्यूज में आया था। गरुड़ा एरोस्पेस करके एक कंपनी ने इस ड्रोन को मैन्युफैक्चर किया था और इसे लॉन्च किया था क्रिकेटर एम एस धोनी, तो इसलिए नाम भी दिया है दोस्तों द्रोणी, ठीक है। तो द्रोणी ड्रोन्स इंडिया ने भेजा है सर्वेलेंस के लिए, बेसिकली कोलैप्स्ड मटेरियल के बीच में जो लोग फंसे हैं उन्हें आइडेंटिफाई करने के लिए। इसके अलावा किसान ड्रोन्स भी भेजा है for carrying medicine and foods. Prime minister Narendra Modi ji ने ऑलरेडी ये बोला है दोस्तों, जितना भी पॉसिबल असिस्टेंस है इस ट्रेजेडी से रिकवर करने के लिए वो सब प्रोवाइड करने के लिए इंडिया तैयार है। और जैसे मैंने आपको पहले बोला, इंडियन आर्मी ने ऑलरेडी मेडिकल टीम्स को डिप्लॉय किया है और मेडिकल टीम को मोबिलाइज कर रहा है दोस्तों इंडियन आर्मी एक 30 बेडेड मेडिकल फैसिलिटी टर्की में सेटअप करने के लिए। तो कुल मिला के देखा जाएगा तो अभी तक करीब 130 टन्स ऑफ सप्लाईज इंडिया की तरफ से टर्की में पहुंचा है एंड सीरिया में भी पहुंचा है करीब छः टन का सप्लाईज। तो दोस्तों that's it. देखिए ह्यूमैनिटेरियन एफर्ट्स में इंडिया हमेशा आगे रहा है। जब भी दुनिया में कहीं पे भी इस तरह के डिसास्टर सिचुएशन हुआ हो, इंडियन टीम सबसे पहले उधर पहुंचा है और जितना हेल्प हमसे हो सकता है वो हमने किया भी। इवन कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक के टाइम पर जब पूरी दुनिया ने अपने बॉर्डर्स बंद किया था, तब इंडिया एक ऐसा कंट्री था जो वैक्सीन्स लेके पहुंच गया था उन कंट्रीज में जिनके पास वैक्सीन बनाने का कोई फैसिलिटी नहीं था, लोग उधर मर रहे थे। और आपको पता ही होगा दोस्तों, कई सारे कंट्रीज के हेड्स आके हमारे प्राइम मिनिस्टर की तारीफ किया है। उन्होंने ये ओपनली बोला भी है, कोई और कंट्री ने हमें हेल्प नहीं किया था, केवल इंडिया ने किया है। जब प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी से ये पूछा गया बेसिकली टर्की के लिए जो ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस प्रोवाइड कर रहा है ये मासिव अर्थक्वेक के बाद, तो उन्होंने बोला देखिए जब एक मासिव अर्थक्वेक होता है और डेथ टोल इतना ज़्यादा होता है तो आपके साथ क्या बीत रहा होगा ये हमसे अच्छा कोई नहीं जानते, क्योंकि 2001 में जब नरेंद्र मोदी जी गुजरात के चीफ मिनिस्टर थे तब आपको पता है दोस्तों कच्छ रीजन में एक मासिव अर्थक्वेक हुआ था जिसमें डेथ टोल बीस हजार से ज़्यादा था। तो ये सिचुएशन की सीरियसनेस को इंडिया नहीं समझेंगे फिर कौन समझेंगे। तो हम सल्यूट कर रहे हैं उन लोगों को जो टर्की एंड सीरिया में रिलीफ एफर्ट्स में लगे हैं। All the very best for Operation Dost. Thank you for watching. जय हिंद।